अगर कोई हिंदू है और वो आतंगबादी है वो मारता है मासूम लोगों को उसके बारे में भी यही कहें गया हूँ हिंदू पहले आतंगबादी नहीं हो सकता यह क्या बात हुए मैं इस बात की कारंटी ले सकता हूँ उर्दू बाजार को हिंदी बाजार बताना या बदलवा देना उर्दू कहा हूँ हमारी पैचान हिंदी से है या उर्दू से है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ अप फिर मुझे उर्दू में ही पूछने मेरी भाषा हिंदी है मैं उर्दू नहीं जानता हूँ तो फिर ले मार काट यह क्या शुभा देता है मंदिर के महंत को बगवा पहने सादू को हम कहां मार काट करवा रहे हैं हम तो सांती से रहना चाहते हैं बहुत सांती से रहना चाहते हैं लेकिन जो लोग सांती से रहना नहीं देना चाहते हैं आखिर उसकावित कोई उफचार होगा उफचार जब सासन तंत्र के साथ नहीं होता है तो समाज को वह उफचार स्विम अपने हाथों में लेना पड़ता है और मुझे लगता है समय आ गया है जब उफचार लेना पड़ेगा एक भी दंगे की सुरवात हिंदों की और से नहीं ही सिंगल एक भी दंगा शुरू करने वाला ना हिंदू होता है ना मुसल्मान होता है आप कैसी बात कर रहे हैं आप आज लोग कह देंगे कि ISIS के साथ लड़ने वाले लोग ने हिंदुएं ने मुसलमान हैं फिर उनके लिए फतिया क्यों पढ़ा जा रहा है आप कहते हैं कि आतंगबाद की कोई जाती नहीं होती है और राम जनुभुई पर हमला करने वाले आतं लिए लगा नहीं लिए लगा चला गया वैसे क्योंसिते साथ भी आतंगबाद की कोई जाती नहीं कोई मजब नहीं आप इसके साथ उसी परकार का भी आप अतंगबादी है मिट्टी तेल चड़कर करके आगड़ा डाल दिए लगा दी जिए फैंट दिए उसको जिससे पत अगर कोई मरने के लिए आई रहा है तो उस जिंदा कहां से हो जाए और शैग है तो झाल, यह दो कि लिए खोर्ष घड़ाइए एंदेक लोड़ा आई के लिए निए पर तो जान वोल्माने के लिए अचाह चपनाओ, कि लिए लिए आई ट संदी एट कि लिए अटाया है टिया स्वाएव स्ट खिग इस बहुतं उन्माने के लिए में दोड़ा